दिशा सालियान सुसाइड मामले में बढ़ सकती है आदित्य ठाकरे की मुश्किलें, SIT जांच पर आया ताज़ा अपडेट। Maharashtra के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के बेटे आदित्य ठाकरे की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। दरअसल Maharashtra के शिंदे सरकार ने दिशा सालियान आत्महत्या मामले में SIT गठित कर रही है। डीआईजी रैंक के अधिकारी इस SIT की जांच की निगरानी करेंगे। इस मामले में गृह मंत्री देवेंद्र फडणवीस ने पिछले शीतकालीन सत्र के समय SIT जांच के आदेश दिए थे। गृह मंत्री के आदेश पर अब जाकर SIT बनाई जा रही है, जो इस मामले की जांच करेगी। आपको बता दें कि दिशा सालियान मामले में आदित्य ठाकरे की कथित भूमिका की जांच की मांग कई विधायकों ने सरकार से की थी। शिंदे गुट के सांसद ने लगाया है आरोप। दिशा सालियान की सुशांत सिंह राजपूत की मौत का मामला Maharashtra विधानसभा में गूंज चुका है। भाजपा विधायक नितेश राणे और शिंदे गुट के shivsena विधायक भरत गोगावले ने सरकार से जांच की मांग की थी। शिंदे गुट के सांसद राहुल शेवाले ने आरोप लगाया था कि सुशांत की गर्लफ्रेंड रिया चक्रवर्ती के फोन पर एयू नाम से 44 बार फोन आया था। राहुल शेवले ने दावा किया कि ये नाम किसी और का नहीं बल्कि आदित्य ठाकरे का है। मरने से पहले किसी से फोन पर की थी लंबी बात। मुंबई पुलिस के अनुसार दिशा सालियान ने मरने से ठीक पहले किसी से फोन पर लंबी बात की थी। बताया जाता है कि वो अपने एक करीबी दोस्त से करीब 45 मिनट तक बात की थी। उन्होंने अपनी लाइफ से जुड़ी कुछ बातें दोस्त से शेयर की थी। सुशांत सिंह राजपूत की पूर्व मैनेजर थीं दिशा। बता दें कि 28 साल की दिशा सालियान की जून 2020 में एक बिल्डिंग की 14वीं मंजिल से गिर जाने पर मौत हो गई थी। दिशा एक्टर सुशांत सिंह राजपूत की पूर्व मैनेजर थीं। इस हादसे के पाँच दिन बाद 14 जून 2020 को सुशांत सिंह राजपूत अपने घर में मृत पाए गए थे। उन्होंने कथित तौर पर सुसाइड किया था।